हेलो स्टूडेंट्स, प्रश्नावली तेरह दशमलव दो के प्रश्न क्रमांक दो को आज हम लोग हल करना सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं। इसमें दिया है कि धातु की एक चादर से एक मीटर ऊंची और 140 सेंटीमीटर व्यास के आधार वाली एक बंद बेलनाकार टंकी बनाई जानी है। तो इसको थोड़ा समझते हैं। मान लेते हैं कि ये धातु से बनी हुई एक चादर है। चादर मतलब धातु की पतली सीट होती है एकदम ये। तो इसे हम थोड़ी देर के मानते हैं कि ये कागज की नहीं धातु की है। अब इसी धातु की चादर को मोड़ लेंगे यदि इस तरीके से, तो आप सभी जानते हैं कि जैसे ही हम इसको मोड़ेंगे, ये देखिए, तो ये एक बेलन का रूप ले लेती है। तो अगर हम धातु की चादर को इस तरीके से मोड़ेंगे तो इसमें हम कुछ रख सकते हैं, इसमें पानी भर सकते हैं। इसमें अगर यहाँ से बंद कर दें, यहाँ से बंद कर दें, थोड़ा सा ढक्कन लगा दें, तो इसमें हम कुछ भी रख सकते हैं, तो ये टंकी बन जाएगी। तो ये एक धातु की चादर को यदि हम लपेट दें तो टंकी बना सकते हैं। तो हमें टंकी बनानी ही है, वो भी बंद बेलनाकार, मतलब दोनों तरफ से बंद हो। लेकिन टंकी जो बनानी है उसकी कुछ शर्तें हैं कि टंकी एक मीटर ऊंची होनी चाहिए और 140 सेंटीमीटर व्यास वाली होनी चाहिए। बंद बेलनाकार टंकी बनाई जानी है। तो इस कार्य के लिए कितने वर्ग मीटर चादर की आवश्यकता होगी? तो हमें जब टंकी बनानी है तो यहाँ पे ये पूछा गया है कि टंकी बनाने में कितने चादर की आवश्यकता होगी, कितनी चादर आपको लगेगी। तो देखिए, चादर का इस्तेमाल कहाँ कहाँ होना है बस ये पता होना चाहिए। क्या वक्र पृष्ठ बस में होना है? तो आंसर है नहीं, इतना बस नहीं इस्तेमाल होना है। टंकी में चादर यहाँ ऊपर से भी लगेगी इसको बंद करने के लिए, और इस तरफ भी लगेगी इसको बंद करने के लिए। मतलब वक्र पृष्ठ के अलावा दोनों पृष्ठ ऊपर नीचे के भी बंद होंगे। तो टंकी का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें यदि पता हो चल जाएगा तो हम बता पाएंगे कि चादर कितनी लगेगी। तो यहाँ से भी बंद होगा और यहाँ से भी बंद होगा। तो हम क्या करेंगे, टंकी की जो रिक्वायरमेंट है उसको लिखेंगे, यानी कि बंद बेलनाकार टंकी की जितनी ऊंचाई दी गई है और जितना व्यास दिया गया है वो हम सबसे पहले लिख लेते हैं। तो इसको एक चित्र के माध्यम से समझते हैं। जैसे मैंने ये चित्र बनाया है, आप चाहें तो एग्जाम में बना सकते हैं कि ये हमें एक टंकी बनानी है। ये बेलनाकार टंकी है, इसकी ऊंचाई एक मीटर दी गई है और जो व्यास है, व्यास मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी, यानी परिधि के किन्हीं भी दो पॉइंट की दूरी, उसे हम व्यास कहते हैं, जो कि 140 सेंटीमीटर दी गई है। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि इससे हम टंकी का जो है वक्र पृष्ठ निकालेंगे या संपूर्ण पृष्ठ। तो आंसर है हम संपूर्ण पृष्ठ निकालेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे भी चादर लगानी है, चादर का इस्तेमाल यहाँ पे भी करना है और चादर का इस्तेमाल यहाँ भी नीचे भी करना है। तो सबसे पहले जो हमें दिया गया है हम वो लिख लेते हैं। तो हम लिखेंगे बेलनाकार टंकी की ऊंचाई, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ वेलनाकार टंकी की ऊंचाई। तो ऊंचाई को एस से दर्शाते हैं, इसलिए एच बराबर एक मीटर दी गई है, तो हमने लिख लिया एक मीटर। इसके साथ साथ टंकी का व्यास जो है वो भी लिख लेते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे टंकी का व्यास। व्यास को इंग्लिश में बोलते हैं डायमीटर, इसलिए डी से दर्शाएंगे। तो डी बराबर हमें दिया गया है 140 सेंटीमीटर। तो अब आप यहाँ पे इसकी रेडियस निकाल सकते हैं, त्रिज्या। तो त्रिज्या मतलब व्यास की आधी, व्यास कितनी है 140, तो व्यास का बटे दो कर दो, मतलब इसका आधा कर दो, तो ये आपको मिलेगी दो सत्ते चौदह, सत्तर सेंटीमीटर। लेकिन हम सेंटीमीटर को भी मीटर में बदल लेते हैं, क्योंकि आ, सूत्र में मान रखते समय दोनों की यूनिट एक सी होनी चाहिए। ये मीटर में है और ये सेंटीमीटर में रेडियस। तो हमें हमेशा व्यास से त्रिज्या की जरूरत पड़ेगी। अब त्रिज्या क्यों निकाली है, क्योंकि इसका संपूर्ण पृष्ठ का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है two pi r, r plus h. तो इसमें आर तो पहले चाहिए ना, तो इन्होंने आर नहीं दिया था, इन्होंने तो टंकी का व्यास दे दिया था, तो हमने व्यास का आधा कर लिया, जिससे हमें त्रिज्या मिल गई। अब देखिए आर बराबर हम क्या करेंगे, अब हमें त्रिज्या तो मिल गई लेकिन वो सेंटीमीटर में है, लेकिन हमें चाहिए मीटर में, क्योंकि हमारी जो हाइट है वो भी किसमें है, मीटर में। तो इसके बटे सौ करना पड़ेगा, तो सत्तर के बटे जब हम सौ करेंगे ना तो वो मीटर बन जाएगा। ये देखिए बन गया ना मीटर। तो अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि आर बराबर, ये देखिए बटे में यदि दो जीरो हैं एक के साथ में, तो दो अंक बाद दशमलव लगा के सौ को हटा सकते हैं। तो अभी दशमलव यहाँ पे माना जाता है, जब दशमलव आगे बढ़ेगा तो दो अंक खिसकेगा तो एक और एक दो, यानी कि इसको लिख सकते हैं जीरो दशमलव सात जीरो, मतलब दशमलव खिसक के यहाँ आ गया, तो इसके आगे कुछ नहीं तो एक जीरो मन से बढ़ा लिया, तो ये देखो जीरो दशमलव सात जीरो बन गया ना। अब ये सौ हट जाएगा, अब सौ लिखने की जरूरत नहीं है, और ये अब बनेगा मीटर, ये भी मीटर, ये भी मीटर, ये था सेंटीमीटर। तो जब से बटे में सौ आएगा तो वो मीटर बनने लगेगा, तो मीटर को और सॉल्व कर लिया तो जीरो दशमलव सात जीरो मीटर। तो बेसिकली हम त्रिज्या को मीटर में हमने कन्वर्ट कर लिया है। अब लिखेंगे इसलिए, अब हम इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लेंगे तो उसमें हमें पता चल जाएगा कि कितनी चादर लगेगी धातु की। तो हम लिखेंगे आवश्यक धातु की चादर का क्षेत्रफल, आवश्यक जितना चाहिए उतना, यानी आवश्यक धातु की चादर का क्षेत्रफल, तो वो किसके बराबर होगा, बेलन का संपूर्ण पृष्ठ के बराबर, क्योंकि ये बेलनाकार है और जो टंकी हमें बनानी है वो बेलन के आकार की है, तो ये इसके बराबर हो जाएगी बेलन के संपूर्ण पृष्ठ के बराबर। ठीक है, तो बेलन के संपूर्ण पृष्ठ का जितना क्षेत्रफल आएगा उतनी ही हमें धातु की चादर लगेगी। तो बराबर के नीचे बराबर लगा लिया। बेलन का जो संपूर्ण पृष्ठ का सूत्र है वो आप लोग याद ही कर लो, टू पाई आर और कोष्टक में आर प्लस एच। अब बस इसको सॉल्व कर दो, बराबर के नीचे बराबर टू, पाई का मान कितना होता है बाईस बटे सात, तो हमने लिख दिया बाईस बटे सात। फिर आर का मान कितना होता है, आर का मान ये है जीरो दशमलव सात, जीरो दशमलव सात जीरो, और फिर ब्रैकेट लगा है, फिर आर का मान है जीरो दशमलव सात जीरो और प्लस एच का मान कितना है, एच का मान वन मीटर, तो एच की जगह पर हम लिखेंगे वन। अब इसको हम कैंसिल कर सकते हैं, बाईस दूनी चवालीस गुणित, ये देखिए, तो जैसे अगर हम इसका गुणा इसमें कर दें तो वैसे ये कैंसिल हो रहा है, सात एकम सात, तो अब ये जीरो दशमलव एक लिखा जाएगा। ठीक है, तो जीरो दशमलव एक लिख दिया, फिर ब्रैकेट के अंदर ये देखिए जीरो दशमलव सात जीरो में एक जोड़ेंगे तो कैसे जोड़ेंगे, यहाँ पे कंफ्यूजन होता है, तो पहले आपको रफ में लिखना है जीरो दशमलव सात जीरो, और जो एक है ये पूर्णांक है तो इसके पीछे दशमलव माना जाएगा, तो इसलिए एक दशमलव जीरो जीरो लिख सकते हैं इसको। तो दशमलव के नीचे हमेशा दशमलव ही रहेगा, तो पूर्णांक का दशमलव उसके पीछे माना जाता है, तो हमने एक के पीछे दशमलव लगाया, ये जीरो, इसको प्लस करेंगे तो जीरो प्लस जीरो जीरो ही आएगा, सात और जीरो सात, एक और जीरो जुड़ेगा तो कितना आएगा, एक ही आएगा, तो एक दशमलव सात जीरो ये आ गया, एक दशमलव सात जीरो। ठीक है, अब देखिए इसको इसमें गुणा करेंगे तो चवालीस एकम चवालीस, इसको इसमें गुणा किया तो संख्या का संख्या में कर देना बस, चवालीस एकम चवालीस, एक अंक बाद दशमलव लगा दो तो चार दशमलव चार आया, और गुणित अब बचा है एक दशमलव सात जीरो का गुणा, तो एक दशमलव सात जीरो और कर देंगे। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़े समय के लिए दशमलव को भूल जाते हैं और एक सौ सत्तर गुणित चवालीस करेंगे रफ में, तो ये धातु की सीट में ही कर लेते हैं। तो एक सौ सत्तर गुणित चवालीस, पहले करेंगे चार का, चार शून्य शून्य, चार सत्ते अट्ठाईस, अट्ठाईस की आठ हासिल आ जाएगी दो, फिर चार एकम चार और दो छः। अब फिर से चार का करेंगे तो छह सौ अस्सी ही आएगा, तो जीरो आठ छः, छह सौ अस्सी लिख दिया। अब प्लस कर लेते हैं, जीरो का जीरो ही, आठ के आठ ही आठ, आठ छः चौदह, चौदह की चार हासिल आ जाएगी एक, छः और एक सात, कितना आया चौहत्तर अस्सी। तो हम यहाँ पे लिखेंगे चौहत्तर अस्सी, लेकिन दो अंक दशमलव ये है और एक ये है, तो तीन अंक बाद लगाएंगे, एक दो तीन, यहाँ पे दशमलव आएगा, तो आंसर आएगा सात दशमलव चार आठ जीरो मीटर स्क्वायर, क्योंकि मीटर में सभी चीजें हैं तो हमने मीटर स्क्वायर, तो इतना जो है क्षेत्रफल लगेगा धातु की चादर को। तो आवश्यक धातु की चादर का क्षेत्रफल आएगा सात दशमलव चार आठ जीरो। तो आप इस तरीके से लिख भी सकते हैं।